Hello everyone, Radhe Radhe, good morning, welcome once again to SSC T point. मैं शिवम पांडे एक बार फिर से आज आपके सामने। जैसा कि आप सभी को पता है कि जब भी आप SSC T point के साथ जुड़ते हैं तो आपकी तैयारियों को हम एक कदम आगे लेके जाते हैं। आप जब मेरे साथ जुड़ते हैं तो आपकी तैयारी में जीके जीएस के पोर्शन को लेके हम दो चार स्टेप आगे जाते हैं। क्यों? क्योंकि निरंतर बढ़ना ही प्रकृति का काम है, प्रकृति का लक्षण है और इंसानों का भी लक्षण है। तो ज़िंदगी में प्रोग्रेस तो होनी चाहिए। जैसे एक एक दिन बीतता है हमारी लाइफ बढ़ती जाती है, घटती जाती है, लेकिन उम्र तो बढ़ती जाती है। उम्र बढ़ने के साथ ज़िंदगी का ख़त्म होना अलग बात है, लेकिन कितनी लंबी ज़िंदगी जी जाए ये बहुत मायने नहीं रखता, ज़िंदगी कैसे जी जाए ये मायने रखता है। तो हम उस मायनों को आगे में, उस मायनों को और अच्छा बनाने के लिए दिन रात प्रयास करते हैं, आप प्रयास करते हैं, हम प्रयास करते हैं। उसी प्रयास को आगे बढ़ाते हुए आज SSC T point पे मैं आपके लिए लेके आया हूँ कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे गए हैं। ये पूरा मिक्स्ड है, इसमें बैंकिंग से होगा, सरकारी बजट से होगा और अब मिश्रित अर्थव्यवस्था से होगा, लेकिन जो भी सवाल इसमें पूछे जाएंगे एक या दो क्वेश्चंस को छोड़ के मैं वो सारे क्वेश्चंस लेके आया हूँ जो टॉपिक्स मैं अभी तक पढ़ा चुका हूँ। आपको करना क्या है, आपको प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में जाएंगे तो दो प्लेलिस्ट मिलेगी। अभी तक के जो वीडियोस होंगे उस पर पहले आपको माइक्रो इकोनॉ-, मैक्रो economics के टॉपिक्स मिल जाएंगे। सबसे पहले गवर्नमेंट बजट मिल जाएगा, फिर आपको मॉनेटरी पॉलिसी मिलेंगी, आपको मनी के बारे में पढ़ाया जाएगा, ऐसे है। और उसके बाद एक प्लेलिस्ट छोटी सी होगी शेयर मार्केट की। शेयर मार्केट से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर हम पहले भी कर चुके हैं, अब वो वीडियो भी देख लीजिएगा। पहले वीडियोस देखिए, फिर क्वेश्चन आंसर सेशन देखिए और देखिए कि कैसा रिलेट होता है। फाइव ईयर प्लानिंग का भी वीडियोस आपको मिलेंगे, फाइव ईयर प्लानिंग पे तुरंत प्रैक्टिस भी आपको मिल जाएगी। तो इस तरह से आप देखेंगे कि चीज़ें काफ़ी आसानी से एक दूसरे से रिलेट करके, मतलब कहते हैं ना कि एक प्रॉपर कोर्स जैसे पढ़ाया जाता है, स्टेप वाइज, कुछ भी आपका नहीं छूटेगा। तो आज आते हैं हम, आज प्रैक्टिस करते हैं मिक्स, और आपका माइक्रो का भी पार्ट स्टार्ट हो चुका है, अनएम्प्लॉयमेंट, पॉवर्टी और इन सभी के वीडियोस ऑलरेडी बना दिए गए हैं, उनके क्वेश्चंस भी करवाए जा रहे हैं। पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट के क्वेश्चंस मैं जल्दी लेके आऊँगा, तब तक आप उन वीडियोस को देख लीजिए जो उस पर ऑलरेडी बन चुके हैं। और उसके बाद हम छोटी-छोटी जो माइक्रो economics के हैं, जैसे प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, मांग की लोच क्या है, भुगतान बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या है, इन सभी चीज़ों को पढ़ेंगे और जल्द ही आपका economics का सिलेबस खत्म हो जाएगा, तो आपका economics रेडी, और फिर हम स्टार्ट करेंगे ज्योग्राफी। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। आज economic की टेस्ट है और देखते हैं टेस्ट में आपकी परफॉर्मेंस। आज की खास बात क्या है कि कई बच्चों की शिकायत है कि हिंदी में नहीं होता। आज वैसे तो मैं इंग्लिश में होता और हिंदी लिखते चलता हूँ, लेकिन आज आपके लिए मैं वो भी लेके आया हूँ कि चलिए प्योर हिंदी में, और आज मैं इंग्लिश लिख दूंगा क्योंकि भाई थोड़ा सा बच्चे वो भी एडजस्ट करें जिनको उसमें दिक्कत है। मुझे यहाँ से उड़ाना या पिक करने की गलती है, माफ़ कीजिएगा, हो जाती है। चलिए सवाल ये है हमारा, राष्ट्रीय रोज, ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना कब चालू की गई? राष्ट्रीय रोजगार, एक तो था मनरेगा, आपने सुना होगा। मनरेगा में को क्या कहा जाता है? मनरेगा ठीक है, इसे क्या कहा गया था? Mahatma Gandhi rural employment guarantee act. But ये क्या है? नेशनल, नेशनल ग्रामीण का मतलब आप कह सकते हैं कि ग्रामीण को जी दीजिए, रोजगार का मतलब एम्प्लॉयमेंट, और योजना का मतलब आप कह सकते हैं एक्ट या पॉलिसी। तो राष्ट्रीय रोजगार योजना कब चालू की गई? तो याद रखिए कि सारी की सारी 2006 में ही चालू हुई हैं। अब सवाल यह है कि राष्ट्रीय रोजगार योजना किस डेट में चालू हुई, फरवरी में या मार्च में? तो आप बताइए, राष्ट्रीय रोजगार योजना कब चालू की गई? ठीक है, तो आपको मिलेगा मनरेगा ही। तो ये अपने आप में समझिएगा मनरेगा ही है। क्या है? मनरेगा ही है। अ, मनरेगा से थोड़ा अलग है हालांकि। तो नेशनल एम्प्लॉयमेंट एक्ट बेसिकली आप जानिए कि ये कब चालू हुआ। ठीक है, आप कोशिश कीजिए जरा इसके आंसर करने की, क्योंकि जब भी आप इसको चाहेंगे तो यहाँ पे डेट्स का कंफ्यूजन है। कोशिश कीजिए, मैं आपके आंसर्स का वेट कर रहा हूँ। जी हाँ, यहाँ पे आपको अलग-अलग आंसर्स मिल जाते हैं, ये याद रखिएगा। लागू कब हुआ और पास कब हुआ? तो देखिए, इसमें ये जो 2 फरवरी की डेट्स हैं इसमें थोड़ा डाउट्स है। एक तो सेम ऑप्शंस हो गए, यहाँ पे ऑप्शंस गड़बड़ कर दिए हैं, यहाँ पे थोड़े से ऑप्शंस गड़बड़ हो गए, सेम हो गई है। आप फरवरी 2006 के साथ जाइएगा, हालांकि इसमें डेट्स में चेंजेस मिल सकते हैं। ये क्वेश्चन थोड़ा सा डाउटफुल हो गया आपके लिए, क्योंकि इसमें आई थिंक प्रिंटिंग मिस्टेक है थोड़ी, यहाँ एक प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो इसको भी आप सर्कल करके साइड कर दीजिए। मुझे लगता है यहाँ पे थोड़ी बहुत मिस्टेक है। आपको करेक्ट आंसर पता हो तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा। चलिए, भारत का सबसे बड़ा व्यावसायिक बैंक कौन सा है? तो आप कहेंगे भारतीय स्टेट बैंक। भाई कॉमर्शियल बैंक, व्यावसायिक बैंक का मतलब क्या है? सबसे बड़ा कॉमर्शियल बैंक कौन सा है? तो आप कहेंगे सर कॉमर्शियल बैंक्स में सबसे बड़ा state bank of India, SBI। भाई एक होता है कि कॉमर्शियल बैंक्स में भी एक प्राइवेट सेक्टर के बैंक होते हैं। प्राइवेट सेक्टर के बैंक में एचडीएफसी का नाम आता है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा लोन वगैरह प्रोवाइड करता है, कैपिटल वाइज बहुत बड़ा है। लेकिन वैसे कॉमर्शियल बैंक के सेक्टर में सबसे ज़्यादा ब्रांचेज या, अ, जो एरिया कवर करता है वो आपका एसबीआई आता है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो ये आपको पता ही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सेवा क्षेत्र अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र को कहा जाता है?
अब देखिए सेवा क्षेत्र का मतलब जैसे आप कहते हो सर्विस सेक्टर, क्या कहते हो आप? कहते हो सर्विस सेक्टर। तो आप बताइए सर्विस सेक्टर कौन सा सेक्टर होता है? सर्विस सेक्टर कौन सा सेक्टर होता है? क्या सेक्टर नंबर वन फर्स्ट या सेकेंडरी सेक्टर या टर्टरी सेक्टर या चतुर्थक भी कुछ होता है? वैसे तृतीय क्षेत्र को ही सेवा क्षेत्र कहते हैं। जो सर्विस सेक्टर है या टर्टरी सेक्टर है, इसमें लगभग में सेवा क्षेत्र की सभी तरह की जॉब आती है, चाहे आप एजुकेशन से हो, बैंकिंग से हो या किसी भी तरह की ऑफिशियल जॉब करते हो। ऑफिशियल भी हो और मार्केटिंग भी हो, मतलब मार्केटिंग का भी जो जॉब होता है, ये सारे के सारे जॉब मतलब इसी में आते हैं। वाइट कॉल वाइट कॉलर की जगह आप ये यूज़ कर लीजिए, हाँ वाइट कॉलर जॉब या ब्लू कॉलर जॉब या gold collar job. Gold collar का मतलब जैसे आईएएस वगैरह हैं या एमडी वगैरह हैं, आरएनडी हैं, किसी भी कंपनी के हेड हैं, तो आप गोल्ड कॉलर जॉब में जाएंगे, क्वेश्चनरी में आ जाएंगे, सेक्रेटरी वगैरह हैं उसके कंपैरिजन में। पंचायती राज प्रणाली, भाई पंचायती सिस्टम में, पंचायत सिस्टम को आप हिंदी इंग्लिश में एक ही तरह से लिखेंगे, तो पंचायत सिस्टम में फीमेल्स को कितने परसेंट सीटों में रिजर्वेशन मिली है? आरक्षण का मतलब रिजर्वेशन मिली है। तो आपको पता है कि देखिए गांव में जो गांव का इलेक्शन होता है, ग्राम प्रधान का, किसका? ग्राम प्रधान का जो इलेक्शन होता है, ग्राम प्रधान के इलेक्शन में हमारे यहाँ महिलाओं को 33% सीटें रिजर्व हैं, 33% सीटें रिजर्व हैं। जैसे जब सीट आती है तो उस पर लिखा रहता है जनरल या ओबीसी, तीन तरह के आता है भाई, तीन तरह की सीटें आती है, या तो जनरल आएगी, या तो पिछड़ा में पिछड़ा आती है, पिछड़ा का मतलब ओबीसी, और या तो आरक्षित आएगी, रिजर्व आएगी। क्या आएगी? रिजर्व आएगी। तो इस तरह की सीटें आती हैं और उसके अंदर ब्रैकेट में लिखा रहता है महिला। अगर महिला लिख दिया, इसका मतलब जो ग्राम प्रधान होगी वो कोई महिला ही होगी। हालांकि ये चीज़ें अभी आपको लोकसभा या विधानसभा में नहीं मिलेगी। लोकसभा या विधानसभा में अभी भी इसकी डिमांड कहीं उठाई नहीं गई है कि लोकसभा या विधानसभा में भी मिनिमम आती हैं। ऐसा नहीं है कि लेडीज़ इलेक्शन नहीं लड़ रही हैं, लेडीज़ जीत नहीं रही हैं, लेकिन उनकी संख्या 33% नहीं है, इससे कम है। तो अभी इसमें पार्टिसिपेशन में लोकसभा और विधानसभा में ऐसा कोई बिल पास नहीं हुआ है। गांव में पंचायती राज प्रणाली में गांव के लेवलों पे महिला ग्राम प्रधान आपको मिल जाएंगे। हालांकि उनके बिहाफ पे सारे काम पुरुष ही करते हैं, पुरुष के नाम पे ही चुनाव लड़ा जाता है, पुरुष की ही क्रेडिबिलिटी पे जीतता है, महिला केवल साइन करने जाती है। अगर आपने पंचायत वेब सीरीज़ देखी हो तो पंचायत वेब सीरीज़ में अगर आप देखेंगे तो एक सीन आता है कि वो सारा काम प्रधान जी रहते हैं, जो उसका हस्बैंड है, और मेन प्रधान कौन है? महिला सीट थी तो वो थी, तो उनके बिहाफ पे ये प्रधान जी सारे काम करते हैं, उनको बस अंगूठा लगाने जाना होता है। यहाँ तक कि प्राइमरी स्कूल पे जिस दिन पंद्रह अगस्त होता है तो झंडारोहण के टाइम पे वो नहीं आती, तो डीएम फटकार लगा के जाती है, डीएम भी एक लेडीज़ ही रहती है। तो आप समझ सकते हैं कि व्यवस्थाएं वहाँ की क्या हैं। आपने सभी ने देखी होगी। आगे बढ़ते हैं।
राउरकेला की बात करें, राउरकेला इस्पात संयंत्र, इसका मतलब स्टील फैक्ट्री है भाई, इस्पात जान लीजिए, आज से आप स्टील फैक्ट्री के नाम पे जानिएगा। लोग कहते हैं तुम्हारा इस्पात बदन है या स्टील बॉडी है, स्टील बॉडी या इस्पात बदन मतलब अगर आपने बहुत अच्छी शरीर बनाई हो, शारीरिक स्वभाव आपका बहुत, स्वभाव नहीं शारीरिक दिखावा देखने में आप बड़े ही फिट एंड फाइन लगते हैं, तो इस तरह के कहते हैं कि अरे ये स्टील बॉडी है भाई, बड़ा जबरा बंदा है, तो उस तरह से होता है। राउरकेला में तो देखिए हमारे यहाँ जो स्टील संस्थान 1955 में लगाया गया, तो आप देखेंगे कि ये फर्स्ट फाइव ईयर प्लानिंग का ही हिस्सा होगा, क्योंकि उन्नीस सौ इक्यावन से चालू हुआ है, ठीक है। तो स्थापना की गई और स्टार्ट किया गया, तो उसमें देखिए रशिया का सहयोग मिला था। यही कारण है कि रशिया से हमारी रिलेशनशिप अच्छी है, रशिया की सहायता से हमने लगाया है राउरकेला में, ठीक है। राउरकेला का, अच्छा जर्मनी ने भी कुछ हेल्प की है, सवाल ये आता है, ठीक है। जर्मनी ने ही कुछ हेल्प की है, क्या लगता है आपको? अच्छा देखिए यहाँ पे मुझे लग ही रहा था, थोड़ा डाउट हो गया। राउरकेला वो जो बोकारो में लगाया गया है वो आपका राउरकेला में वो है, यहाँ जर्मनी के सहयोग से लगा है, सॉरी राउरकेला जर्मनी के सहयोग से लगा है, जो रशिया के सहयोग से लगा था वो बोकारो का स्टील प्लांट लगा है, ठीक है। तो ट्राइबल एरिया में ये लगाया गया और ये जर्मनी के सहयोग से लगाया गया, याद रखिएगा ये जर्मनी है, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, कभी-कभी मैं भी कंफ्यूज हो ही जाता हूँ। ये जर्मनी का है और वो जो बोकारो में स्टील प्लांट है शायद बोकारो और कुछ वो डैम्स वगैरह हमने जो बनाए थे वहाँ पे रशिया का साथ मिला था, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। अब तक भारतीय रुपए का कितनी बार अवमूल्यन मतलब डीवैल्यूएशन किया गया हो। डीवैल्यूएशन कब किया जाता है? जब आपको अपने यहाँ इन्वेस्टमेंट चाहिए, क्या चाहिए? इन्वेस्टमेंट चाहिए बाहर से, बाहर से इन्वेस्टमेंट ज़्यादा चाहिए तो आपको डीवैल्यूएशन करना पड़ता है। तो अब तक तीन बार किया गया है, एक 1946 के करीब उनचास में किया गया है शायद, ईयर्स का क्लियर नहीं, एक उन्नीस सौ इक्यानवे में तो दो बार किया गया था बैक टू बैक दो तीन दिन के अंदर। ये छियालीस या उनचास है यहाँ पे है, और एक और ईयर आता है 1966 शायद। ये कुछ ऐसे तीन ईयर हैं जब इंडिया की मनी का डिवैल्यूएशन किया गया। क्या किया गया है? इंडियन करेंसी का डिवैल्यूएशन किया गया है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि इंडियन करेंसी का डिवैल्यूएशन ठीक है, वो किया गया है, सही है। 1949, 90, 1966 और 1991, ये तीन साल ऐसे हैं जहाँ पे हमने अपनी कंट्री को रुपीस को डिवैल्यूएट किया, क्योंकि हमको बाहर से इन्वेस्टमेंट चाहिए थी, और बाहर से इन्वेस्टमेंट में जब आपका पैसा बाहर की करेंसी से कमज़ोर होगा तो आसानी से पैसा आपके यहाँ लगा देंगे। वैसे अगर वो डॉलर के कंपैरिजन में इंडिया दस रुपये हो तो डॉलर से इन्वेस्टमेंट आनी बड़ी मुश्किल है, क्योंकि उसको इतना फ़ायदा नहीं होगा। लेकिन नहीं सौ रुपये हो, हो गया तो भाई क्या होगा? इसका मतलब ये नहीं कि हम सौ रुपये पे गिरा देंगे, बिल्कुल नहीं, लेकिन हो जाए तो इन्वेस्टमेंट थोड़ा डेरर हो जाता है, ठीक है।
बारहवीं पंचवर्षीय योजना की बात आपको पता है कि अगर आपने फाइव ईयर प्लानिंग पढ़ी है, जो मैंने पढ़ाई है, तो फाइव ईयर प्लानिंग से अगर आप पाएंगे तो आपने पाया होगा कि टोटल बारह ही पंचवर्षीय योजना है, टोटल ट्वेल्व पंचवर्षीय योजना है, और ये बीजेपी के शासन में आते आते खत्म हो जाती है। बीजेपी का शासन आता है 2014 में, 2015 में अध्यादेश आता है कि अब पंचवर्षीय योजना नहीं होगी। लेकिन कहीं ना कहीं ये जानिए कि 2014 से पहले 2012 में पंचवर्षीय योजना बनाई गई थी, तो 2017 तक तो चलेगी ही चलेगी, तो 2017 के बाद से ये खत्म होगी, तो ये अवधि इसकी है 2012 से 2017, ये याद रखिएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं बीजेपी की सरकार 2014 में आई है ना, तो उससे पहले कांग्रेस गवर्नमेंट थी और कांग्रेस गवर्नमेंट पंचवर्षीय योजनाओं के हिसाब से चलती है। ठीक है, राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है भाई? नेशनल डेवलपमेंट अथॉरिटी कहते हैं ना, नेशनल डेवलपमेंट विकास प्राधिकरण, ओके। तो इसका हेड कौन होता है? तो याद रखिएगा प्रधानमंत्री होते हैं। कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं हमेशा। राष्ट्रीय विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष हमेशा आपके प्राइम मिनिस्टर होते हैं। ओके, ये बड़ा ही सिंपल सा था। आगे बढ़ते हैं। भारत की श्रम शक्ति का, जो भारत का टोटल लेबर फोर्स है, क्या है? लेबर, हाँ, वर्क फोर्स है। श्रम शक्ति का मतलब एक तरह से आप वर्क फोर्स कहिए या लेबर फोर्स कहिए, वर्क फोर्स या लेबर फोर्स कहिए। इसमें आप पाएंगे कि इसका श्रम शक्ति का लगभग में कितना प्रतिशत भाग एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व है, कितने प्रतिशत भाग एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व है। तो इसका आंसर आप वैसे भी कर सकते हैं, इसके परसेंटाइल में आपको वेरिएशन देखने को मिलेगा, लेकिन आप 54% के साथ जा सकते हैं। थोड़ा सा वेरिएशन आता है इसके परसेंटाइल में, यहाँ पे कहीं 52 मिल जाएगा, ऐसी कोई बड़ी बा, बात नहीं है। आ, कहीं 45 भी कहीं कहीं देखने को मिल जाता है, अलग अलग लोगों के रिसर्च के डेटा के हिसाब से। हालांकि 54 के साथ जाए तो आपका कोई गलत बात नहीं, 50% अप है। ठीक है, नए डेटा आते हैं तो वो अलग बात है। Which five year plan is also known as Mahalanobis plan, ये मैंने आपको कल भी बताया था, कल लास्ट प्रैक्टिस एक और भी करवाई है मैंने आपको, उस प्रैक्टिस सेट में भी जब मैंने पंचवर्षीय योजना का प्रैक्टिस सेट करवाया तो उसमें बताया था कि सेकंड जो है वो महालनोबिस मॉडल पे है और हेराल्ड एंड डोमर मॉडल किस पे है, वो फर्स्ट पंचवर्षीय योजना पे है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए हमेशा प्रैक्टिस में भी रिपीट होते हैं। दो ही पंचवर्षीय योजना के बारे में, मॉडल के बारे में पूछा जाता है। तीसरी पंचवर्षीय योजना के मॉडल का ये बोला गया कि उस पर डिफेंस में फोकस कर लिया गया। वहीं पांचवी पंचवर्षीय योजना इसलिए फेमस है क्योंकि वो केवल चार ईयर की थी, तो इसलिए वो फेमस है, पांच पूरा नहीं कर पाई। और योजना अवकाश आपका तीसरी से चौथी के बीच में आता है। इस तरह के कुछ बड़े ही कॉमन क्वेश्चन हैं जो बार बार रिपीट होते हैं पंचवर्षीय योजना से। पंचवर्षीय योजना अगर आप पढ़ लें एक बार अच्छे से तो मैं कहता हूं कि एग्जाम में आया था, ssc के किसी न किसी सेट में प्री या मेंस में आ जाता है क्वेश्चन। ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो, और ऐसा भी नहीं है कि लर्न ना हो, टॉप सही तरीके से लर्न किया जाए तो एक बार मन में बैठ जाता है। बस एक से दो बार रिवाइज करने की आपको आवश्यकता है। अगर आप चीज़ों का कहते हैं ना रिवीजन नहीं करेंगे, कहते हैं ना करत करत अभ्यास हाथों में लकीरें आ जाती हैं जिसके हाथ में लकीरें ना हो। तो अभ्यास कीजिए, अभ्यास ही आपकी सफलता की कुंजी बनने वाली है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आपको आंसर्स इजी लग रहे होंगे, कई आंसर्स आपको आते ही हैं। लिख रहा है कि बैंकिंग अर्थव्यवस्था, अब यहाँ से देखिए बाइलिंगुअल है तो मुझे आपको हिंदी और इंग्लिश में कहने की ज़रूरत नहीं है और ना ही मुझे इसको लिख के बैंक हिंदी इंग्लिश में दिखाने की ज़रूरत है। Banking comes under which of the following sector, banking किस सेक्टर के अंदर आती है? अभी मैंने आपको बताया ये तीन तरह का होता है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्टरी, और जिसमें से आप तृतीय क्षेत्र को कहते हो। अब बैंकिंग बोथ सेकेंडरी और टर्टरी में नहीं आएगी, केवल तृतीय क्षेत्र में आएगी, क्योंकि एक तरह की सेवा क्षेत्र है, सर्विस सेक्टर में आती है, तो आप इसको इस तरह से रख लीजिए। ठीक है, अभी बताया बैंकिंग की जॉब, टीचिंग की जॉब, ये सारी की सारी एक तरह की वाइट कॉलर जॉब होती हैं या ब्लू कॉलर जॉब कह सकते हैं। वाइट से थोड़ी सी एबव होती हैं, ब्लू में आ जाती हैं। तो ब्लू कॉलर जॉब अगर आपकी है तो आप सेवा क्षेत्र से बिलोंग करते हैं। Which five year plan is also known as the liberalisation? आपको पता है कि लिबरलाइजेशन जो है वो 1991 के बाद आया है। 1991 का जो उदारीकरण है, इकोनॉमिक रिफॉर्म है, इस पर मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा। ये जो इकोनॉमिक रिफॉर्म है, इस इकोनॉमिक रिफॉर्म की मैं एक स्पेशल वीडियो बनाने वाला हूँ, जो ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपको मैं बताऊँ तो 15 से 20 मिनट की होगी इस इकोनॉमिक रिफॉर्म की, और इससे आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी, क्योंकि एग्जैक्टली क्या क्या हुआ था ये थोड़ा सा अब एक कहानी की तरह बताया जाएगा, वो कहानी आपको काफ़ी हेल्प करने वाली है। ठीक है, तो उसको समझेंगे। तो विच फाइव ईयर प्लान, तो जान लीजिए आठवीं पंचवर्षीय योजना थी जो उन्नीस सौ बानवे से लेके उन्नीस सौ पाँच साल जोड़ लीजिए 1997 तक चलेगी और 1997 से नौवीं चल जाएगी। ठीक है, तो ऐसे ईयर्स को बिलोंग कर लीजिए और याद कर लीजिए कि उदारीकरण या लिबरलाइजेशन इसी पंचवर्षीय योजना में आई। कौन थे प्रधानमंत्री? पीवी नरसिम्हा राव जी थे। और हमारे फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे उस टाइम पे? वित्त मंत्री हमारे मनमो-, श्री मनमोहन सिंह जी थे। ये चीज़ें आपको पता है। आगे बढ़ते हैं, इजी क्वेश्चंस हैं, मज़ा आ रहा होगा आपको। चलिए, ये बहुत आसान क्वेश्चन है लेकिन फिर भी बच्चे गलत करते हैं। येलो रिवॉल्यूशन या भारत में पीली क्रांति का क्या अर्थ है? तो इसमें याद रखिएगा, ये कोई कोई शब्द आगे पीछे हो जाते हैं यहाँ पे। इसका मतलब जान लीजिएगा ऑयल सीड, ज़्यादा कुछ परेशान होने की जरूरत नहीं है। जितना भी तिलहन है, ऑयल सीड है या तिलहन जिसे आप कहते हैं, तिलहन मतलब तेल का उत्पादन करने वाली चीज़ें, सरसों से लेके जो भी कुछ है, मस्टर्ड है, वो सारा इसमें आ जाता है। During the periods of inflation, inflation का मतलब जब कीमतें बढ़ रही हों, कीमतें उछाल पे हों, कीमतें बढ़ रही हों, टैक्स रेट, मुद्रास्फीति कहते हैं, इन्फ्लेशन को कहते हैं मुद्रास्फीति के अवधि के दौरान करों की दरों का क्या होना चाहिए, टैक्स रेट का क्या करेंगे। अब ये बताइए कीमतें क्यों बढ़ रही हैं या मार्केट में तेजी क्यों है? मार्केट में तेजी है, कीमतों में उछाल है, मतलब आपकी जेब में पैसे ज़्यादा हैं, मार्केट में पैसे का फ्लो ज़्यादा है। तो कहने का मतलब आरबीआई चाहेगी कि ये आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी से क्वेश्चन हो गया आपका, ठीक है, पढ़ा दी गई है, एक बार वो भी वीडियोस आप देख लीजिएगा। तो अब कहने का मतलब पैसे अगर मार्केट में ज़्यादा हैं तो सरकार पैसे कैसे लेगी? सरकार कह देगी लाओ हमको पैसे दे दो, नहीं। सरकार क्या कर सकती है, चीज़ों पे टैक्स बढ़ा देगी, करों की दर को बढ़ा देगी। टैक्स रेट बढ़ाने से क्या होगा, सरकार के पास पैसा ज़्यादा जाएगा, आपको हर एक चीज़ पे हैवी टैक्स देना पड़ेगा। तो इसमें क्या होगा, आप कहेंगे इंक्रीज, क्या होगा, रिमेन कांस्टेंट बिल्कुल नहीं, फ्लक्चुएट बिल्कुल नहीं, डिक्रीज बिल्कुल नहीं। आ सरकार क्या करेगी, करों के रेट को बढ़ा देगी और टैक्स रेट बढ़ने से आपका पैसा सरकार के पास चला जाएगा और मार्केट से पैसा कम हो जाएगा, तो इन्फ्लेशन कंट्रोल हो जाएगा। ठीक है, इसको ब-, करों का टैक्स का रेट बढ़ाने के सरकार के पास कई तरीके होते हैं। चलिए आ गया फिर से बैंकिंग से सवाल, आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी से। मैंने कहा था ना आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी वगैरह का मिक्स सवाल है, एक mix economy, types of economy का सवाल है, सरकारी बजट से सवाल है, इसमें पंचवर्षीय योजना से सवाल है। अभी तक के जितने टॉपिक्स मैंने पढ़ाए हैं केवल शेयर मार्केट के क्वेश्चंस मैंने इसमें मिक्स नहीं किए हैं। ठीक है, reverse repo rate is the rate, reverse repo rate, reverse repo दर क्या है, इस पर कोई हिंदी इंग्लिश का बहुत ज़्यादा जोर नहीं चलता, तो याद रखिएगा यार कि एक रेपो रेट होता है। रेपो रेट में क्या होता है, रेपो रेट वो रेट होता है जिसपे आरबीआई किसको लोन देता है, कमर्शियल बैंक को। किसको देता है, कमर्शियल बैंक को। हालांकि यहाँ पे रिवर्स रेपो रेट है, इसका मतलब ये नहीं कि कमर्शियल बैंक लोन देंगे, ना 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 ना, लोन नहीं देंगे। तो देखिए bank takes loan from the RBI, वो तो या तो रेपो रेट हो जाएगा या तो बैंक रेट हो जाएगा, तो ये ऑप्शन गलत। Bank provide loan to the another bank, इससे कोई नहीं, अनादर बैंक से नहीं। Reverse repo rate, bank rate, ये सारे रेट केवल आरबीआई और कमर्शियल बैंक के रिलेशन को दिखाते हैं, बाकी किसी और बैंक के रिलेशन को ये नहीं दिखाएंगे। बात आती है bank provide loan to the customer, तो बैंक से जब आप लोन लेते हैं तो भाई या तो वो क्या लगता है डायरेक्ट इंटरेस्ट, इनडायरेक्ट, कंपाउंड या सिंपल इंटरेस्ट लगाएंगे, उसमें कोई बात नहीं। तो फिर इसी तरह से अगर आपको पता भी ना हो तो काम बन जाएगा कि जब bank deposit its excess money with the RBI, जब कॉमर्शियल बैंक्स के पास बहुत ज़्यादा पैसा हो जाता है या एक्सेस मनी हो जाती है तो सोचते हैं कहाँ रखें, लोन तो देना नहीं है, तो आरबीआई कहती है कि मुझे दे दो। 3.35% इस टाइम पे रिवर्स रेपो रेट है, तो एक तरह से आरबीआई इनको इस पे इंटरेस्ट देती है कॉमर्शियल बैंक को कि चलो मैं तुमको कुछ इंटरेस्ट दूंगी। जैसे आपका पैसा सेविंग अकाउंट में है तो आपको तीन परसेंट, दो से तीन परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है, वैसे ये आरबीआई के ग्राहक हैं तो इनको मिलेगा। ठीक है, अब सवाल आता है निचले स-, दूसरे सवाल पे, जो सवाल आपको ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत है। मैं समझाने की कोशिश करूंगा, हालांकि मैंने ये टॉपिक आपको पढ़ाया नहीं है। इसे कहते हैं इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। क्या कहते हैं इसे? कहते हैं इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। इसको क्या कहते हैं भाई? जिसे कहते हैं मांग की लोच। क्या कहते हैं? मांग की लोच, हिंदी में कहते हैं मांग की लोच। इसको मैं अभी तो फिलहाल आंसर बताऊंगा और इस पर एक 20 से 30 मिनट का वीडियो बनेगा और उसके बाद विथ ग्राफ, विथ ग्राफ, और उसके बाद मैं रिटर्न गारंटी देता हूं आपसे कोई इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कभी भी पूछे ना, बुढ़ापे में बता दोगे यार, तरीका इतना सही होगा। बहुत ही अच्छी वीडियो मिलेगी आपको, परेशान मत होइएगा। फिलहाल यहाँ सवाल है कि zero price elasticity of demand, शून्य मूल्य लोच की मांग। अब देखिए यार, जीरो प्राइस इलास्टिसिटी सीधे बोला, जीरो प्राइस इलास्टिसिटी मतलब सीधी बात है, आपको पता है बेसिकली कहा जाता है कि प्राइस के बढ़ने या घटने से डिमांड पे फर्क पड़ता है। क्या, किस पे फर्क पड़ता है? डिमांड पे फर्क। प्राइस बढ़ा, डिमांड घटी, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, प्राइस घटा, डिमांड बढ़ गई। मोस्ट ऑफ द टाइम कुछ गुड्स को छोड़ दिया जाए एक्सेप्शनल में, ठीक है। तो कह रहा है कि शून्य मांग की लोच है। भाई ये क्या है? शून्य। देखिए वैसे तो ध्यान से देखा जाए तो ये वन इसके बीच में आता है, एक मैं ड्रॉ कर दूं लाइन तो एक होता है वन, इसे कहते हैं यूनिटरी पोजीशन, फिर एक होता है लेस देन वन, एक होती है जीरो, ठीक है, और एक होता है लेस देन वन। क्या होता है? लेस देन वन। एक होता है मोर देन वन, एक क्या होता है? मोर देन वन, और यहाँ पे एक होता है इनफाइनाइट, एक क्या होता है? इनफाइनाइट, ठीक है। तो जब जीरो पे हो तो इसी को कहते हैं zero elasticity demand. Zero elasticity demand होती है। और एक इनफाइनाइट होती है कि भाई इनफाइनाइट में क्या होता है, तो यूनिटरी का मतलब क्या है, जित, जितने परसेंट आपकी डिमांड बढ़ी है उतने ही परसेंट क्या हो आपका, जितना प्राइस बढ़ा उतनी ही डिमांड घट गई। अगर 20% प्राइस परसेंटेज में नापा जाता है, अगर 20% प्राइस बढ़ा है, बढ़ा है तो 20% डिमांड घट गई, ठीक है। 20 रुपए की चीज़, 16 रुपए की चीज़ 20 रुपए की हो गई तो उसका 80%, 20% डिमांड घट गया, ऐसा हो जाएगा, ठीक है। 80% ही डिमांड रह गई उसकी। यहाँ पे क्या होता है, जितना प्राइस बढ़ता है जितना उससे थोड़ी सी कम डिमांड घटती है। अगर 20% प्राइस बढ़ा है तो डिमांड 18% ही घटी है, ठीक है, इसे कहते हैं less than one. More than one में अगर 20% प्राइस बढ़ा है तो डिमांड घट गई 25%, मतलब जितना घटा है प्राइस बढ़ा उससे ज़्यादा डिमांड घट जाना, ठीक है। और यहाँ पे इनफाइनाइट है, प्राइस बढ़ने से मतलब इनफाइनाइट है, प्राइस थोड़ा बढ़ा है, डिमांड में हैवी फ्लक्चुएशन है। तो इस, अब बताइए इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे प्राइस बढ़े ना बढ़े, मतलब ठीक है प्राइस सेम हो, प्राइस बढ़े ना बढ़े, आपका डिमांड का कुछ लेना देना नहीं होगा। तो ऑप्शन देखते हैं, whatever the change in the price there is a no absolutely change in demand, ठीक है। फिर है छोटे सी बदलाव के लिए मांग में एक छोटा सा बदलाव है, तो वो पोजीशन तो हो गई लेस देन वन, तो ये ऑप्शन तो खत्म, ये ऑप्शन खत्म, क्योंकि छोटे से बदलाव के लिए माइनर चेंज के लिए माइनर वाला लेस देन वन होता है, ठीक है। For a small change in price there is a large change in demand, ये तो मोर देन वन हो गया, ये तो क्या हो गया, मोर देन वन हो गया। या इनफाइनाइट पे भी चले जाओ, इनफाइनाइट मान लो, मतलब ये इसमें आएंगे, अभी इस कैटेगरी को कोई टच नहीं कर रहा।
For a large change in price there is a small change in demand. तो ये कहीं ना कहीं इन चारों कैटेगरी में आ रहे हैं, ये चारों कैटेगरी में आ रहे हैं, लेकिन अभी ये कैटेगरी बाकी है। तो पहला ही आंसर आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट, कि मूल्यों में बदलाव, अगर भले ही प्राइस चेंज हो, आप प्राइस सौ रुपए रखिए तो भी मैं पांच पीस खरीदता था, आज प्राइस दस रुपए रखिए तब भी मैं पांच पीस ही खरीदूंगा। ऐसे को कहते हैं जीरो प्राइस इलास्टिसिटी, मतलब मूल्यों के बदलने से मांग में फर्क ना आना। बात समझ में आ गई कि मूल्य चाहे जो भी हो, ये आपको शायद रफली उतना समझ में नहीं आया होगा तो कोई बात नहीं, इसको मैं समझाऊंगा, लेकिन फिलहाल आपको मोटी मोटा मैंने समझाया, जिसमें यह समझिए कि जीरो प्लास्टिक इलास्टिसिटी डिमांड का मतलब कि सौ रुपये की बेचो या पाँच सौ की बेचो, मैं खाऊंगा या मुझे ज़रूरत जितने की है मैं उतनी ही लूँगा। ऐसी कई सारी चीज़ें होती हैं जिसको हम बहुत ज़्यादा लेके कुछ कर नहीं सकते, ठीक है, जो चीज़ें रखने पे ख़राब हो जाएं, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये आंसर आपका सही हो गया। चलिए, अच्छा क्वेश्चन था ये, और इसमें ध्यान से ऑप्शंस पढ़ने पड़ते हैं। कह रहा है कि जीडीपी जो होती है उसको कैलकुलेट करने का एक वैल्यू एडेड मेथड होता है। वैल्यू एडेड मेथड में पूछ रहा है कि आधार पे तो gross domestic product is often calculated based on the value added method. What do you understand by the value added? इसका मतलब देखिए यहाँ पे सीधी बात है, difference between export and import से इसका कोई लेना देना नहीं है, डिफरेंस बिटवीन उत्पाद पे कमाई और करों के बीच के अंतर से इसका कोई लेना देना नहीं है, इसमें मार्केट प्राइस और सब्सिडाइज प्राइस से भी कोई लेना देना नहीं है। ये तो मतलब एक हो जाता है, आ, इसको आप बल्कि बोल सकते हो नेट इनडायरेक्ट टैक्स, अगर एनआईटी बोल दो तो ये वाला उस पर आ जाता है, ठीक है, ये एनआईटी बोला जाता है, नेट इनडायरेक्ट टैक्स, बाजार मूल्य और सब्सिडी की। इसमें सीधी बात देखी जाती है कि difference in the cost of intermediate inputs and gross outputs, ठीक है, मध्यवर्ती आदानों और सकल उत्पादन की लागत में अंतर। तो जो इंटरमीडिएट गुड्स हैं जो अभी बन के रेडी नहीं हुए हैं और जो बन के रेडी हो गए हैं उनके बीच का जो प्राइस डिफरेंस है, ठीक है, उसकी जो कॉस्ट डिफरेंस है, प्राइस नहीं, जो कॉस्ट लगी है, जो लागत है, जितनी लागत मूल्य है, जो अभी अंदर गुड्स बन रहे हैं, इंटरमीडिएट का मतलब अभी बन के रेडी नहीं हुए हैं सेल करने के लिए, और एक जो आउटपुट है जो ऑलरेडी बन चुके हैं, ठीक है, उस ग्रॉस आउटपुट के बीच का जो डिफरेंस होता है उसी को हम कहते हैं वैल्यू एडेड मेथड। ये इंपॉर्टेंट है, इसे ऐसे याद कर लीजिए, ज़्यादा बेहतर होगा। बाकी अभी मैंने आपको आ, थोड़ा बहुत तो समझाया है, बट एग्जैक्ट नहीं समझाया है कि इंटरमीडिएट गुड ग्रॉस आउटपुट क्या होता है। ये मैंने आपको समझा दिया है कि मार्केट प्राइस और सब्सिडाइज प्राइस क्या होता है। आप सोच रहे हो कि कहाँ समझाया है, जब मैंने आपको नेशनल इनकम पढ़ाई है।
उसमें मैंने आपको फैक्टर कॉस्ट समझाई है और मार्केट प्राइस समझाई है। तो नेशनल इनकम का वीडियो देखिएगा। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को जिसे नेट एक्सपोर्ट कहते हैं, ये भी नेशनल इनकम का, का ही पार्ट हो गया। वैसे भी जब जीडीपी पूछ ली जाए तो मान लीजिए टाइप्स ऑफ जीडीपी भी पढ़ाई है आपको और उसको बहुत अच्छे से समझाया, रिमिनल नॉमिनल एक्चुअल में क्या डिफरेंस होता है। और ये सारे जो ऑप्शन है ना, ये सारे ऑप्शन भी एक्सप्लेन किए गए, ये कहीं ना कहीं फिट होते हैं, ठीक है। जैसे पूछ लिया जाए कि नेट एक्सपोर्ट क्या होता है, तो एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट होता है, ये तीसरा ऑप्शन हो जाएगा। पूछ लिया जाए कि भाई नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस क्या होते हैं, तो मार्केट प्राइस जो है और मतलब जितने भी इनडायरेक्ट टैक्सेस से सब्सिडी माइनस कर देते हैं, ठीक है। तो ये समझ लीजिएगा। आगे आते हैं, there is some problem, no. NABARD के बारे में देखिए इतनी बार आ गया है। कल मतलब लास्ट वाली प्रैक्टिस में हमने नाबार्ड के बारे में देखा था। नाबार्ड को मैंने बैंकिंग में एक्सप्लेन किया है कि ये रूरल एरिया में क्रेडिट प्रोवाइड करने के लिए 1982 में बनाया गया एक, और किस पंचवर्षीय योजना में है, तो 1982 वाली पंच आई थिंक फिफ्थ पंचवर्षीय योजना है, ध्यान से देखिएगा, शायद 1982 फिफ्थ, फिफ्थ आनी चाहिए, अगर गलती हो तो देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। तो नाबार्ड एक बैंक है, ये क्या है, एक बैंक है, नेशनल एग्रीकल्चरल रूरल डेवलपमेंट, ठीक है, बैंक ऑफ इंडिया। योजना आयोग द्वारा गरीबी, हाँ कल जब मैंने जो पॉवर्टी का लेक्चर पढ़ाया है, देखिए भाई मैंने बोला ना कि ये लेक्चर, ये वीडियो आपका सबका मिक्स है। मैंने अनएम्प्लॉयमेंट और पॉवर्टी पढ़ा दी है, तो पॉवर्टी जब पढ़ाई है तो मैंने कल दो मेथड बताए थे। एक तो होता है per month expenditure, per month expenditure होता है कि उसका मंथली एक्सपेंडिचर कितना होना चाहिए पर पर्सन, पर पर्सन, ठीक है, इसका डेटा बताया था। और मैंने बताया था कि एक कैलोरी वाली वैल्यूज होती है कि कैलोरी वाइज उसको पर मंथ पर डे कितना चाहिए, जो 2400 कैलोरीज पर डे और 2100 कैलोरीज पर डे अर्बन और रूरल में बताया था मैंने, ठीक है। तो जरा देखिए कौन सा ऑप्शन है, per capita calorie consumption, per capita income बिल्कुल नहीं, पर कैपिटा कंजप्शन एक्सपेंडिचर उपभोग और व्यय ये मंथली होना चाहिए। क्या होना चाहिए? मंथली होना चाहिए, ठीक है। और केरोसिन की खपत से तो बिल्कुल लेना देना नहीं, तो आप पर कैपिटा कैलोरी कंजप्शन पे जा सकते हैं कि ये भी एक मेथड है, उसमें से ये पॉवर्टी के लेक्चर में आपको मिल जाएगा। यहाँ पे मंथली कंजप्शन होता ना तो ये भी मैं एक बार जरूर उठाता, या अगर ऑप्शन ए और सी दोनों होता तो एक बार मैं कंसीडर कर भी लेता इसको, तो ऑप्शंस पे भी मैटर करता है। चलिए कुछ और क्वेश्चंस। बैलेंस ऑफ पेमेंट मैंने आपको पढ़ाई नहीं है, लेकिन एक मोटी मोटा समझ लीजिए कि बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या होता है। बैलेंस ऑफ पेमेंट का मतलब ये होता है कि देखिए हमारे यहाँ क्या होता है, एक्सपोर्ट होता है, और इंपोर्ट होता है। सामान इंडिया से बाहर जाता है और सामान इंडिया से अंदर आता है। देखिए, चाहे आप सामान खरीदते हो या बेचते हो, जब आपका सामान बाहर बिकता है तो पेमेंट डॉलर में आती है। किसमें आती है? पेमेंट डॉलर में आती है। या जब आप सामान खरीदते हैं तो आपको हमारे पास डॉलर आया इसमें, और इसमें क्या है, इसमें और इंपोर्ट में हमारे पास सामान आ रहा है, सामान आ रहा है तो डॉलर जा रहा है। डॉलर क्या है? जा रहा है। तो इन दोनों केस में क्या होगा, अगर आपका एक्सपोर्ट ज्यादा है तो बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या होगा आपके, बैलेंस ऑफ पेमेंट अनुकूल होगा, फेवरेबल होगा। क्या होगा? फेवरेबल होगा। क्यों फेवरेबल होगा? क्योंकि एक्सपोर्ट ज़्यादा है, इंपोर्ट कम है, तो हमारे पास डॉलर में डॉलर आ ज़्यादा रहा है, कम जा कम रहा है। तो इसमें कहते हैं कि एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट ज़्यादा हो, क्या हो? एक्सपोर्ट ज़्यादा हो और इंपोर्ट कम हो। तो सीधी बात है, निर्यात से आयात अधिक है, ठीक है, और आयात से निर्यात अधिक है। ये तो पहले गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। आपके पास बचता है एक्सपोर्ट एक्सीड इंपोर्ट्स, इंपोर्ट। तो भाई ये बताइए एक्सपोर्ट और इंपोर्ट वाले में कौन सा आंसर सही होगा, सोचिए जरा। तो हम्म एक्सपोर्ट का मतलब क्या हुआ बताइए? एक्सपोर्ट का मतलब होता है निर्यात, और निर्यात का मतलब क्या होता है, यहाँ से सामान को भेजना। तो सीधी बात है एक्सपोर्ट ज़्यादा होना चाहिए। क्या होना चाहिए? एक्सपोर्ट ज़्यादा होना। निर्यात का आयात, निर्यात का मतलब बेचना, आयात का मतलब लेके आना। चलिए आगे आते हैं। आसान क्वेश्चन था, आपको बैलेंस ऑफ पेमेंट पढ़ाऊंगा वो अलग बात है, लेकिन इतना तो अंडरस्टूड होना चाहिए। इसी एग्जांपल से क्वेश्चन का मतलब समझ में आ गया होगा। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में पूछा जाता है, ये रटने की चीज़ है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि कोई स्पेशलिटी के एक्सप्लेन किया जाए। जहां तक मैंने पाया है कि इसमें हाउसिंग को ह्यूमन डेवलपमेंट सूचकांक में नहीं देखा जाता, उसकी पर पर्सन इनकम देखी जाती है, नो डाउट पर पर्सन इनकम मैटर करती है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट मेजर करती है, एजुकेशन मैटर करता है कि कितना पढ़ा लिखा है, लेकिन ह्यूमन डेवलपमेंट में हाउसिंग को कंसीडर नहीं किया जाता। तो पूछा है कि किस पे विचार नहीं किया जाता, याद रख लीजिएगा, इसको सीधे याद रख लीजिए, इसमें मैं कुछ विशेष पढ़ाने जैसा नहीं है। उन्नीस सौ इक्यानवे में, जैसे उन्नीस सौ बानवे में आठवीं पंचवर्षीय योजना लागू हुई है, आपको पता है उदारीकरण है, तो औद्योगिक नीतियों ने उन्नीस सौ छप्पन तक का एक बदलाव किया है। तो भाई नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में हमारी क्या हुई थी, सेकंड स्टार्ट हुई थी five year planning, five year planning start हुई थी, जिसमें हमने औद्योगिकरण को बढ़ावा दिया था। लेकिन अब क्या है, उस टाइम औद्योगिकरण में ये सारे औद्योगिकरण सरकारी थे। ये क्या थे, सारे के सारे सरकारी थे, लाइसेंस व्यवस्था पे चलते थे। बाद में क्या कर दिया गया, बाद में हमने मिश्रित और पूंजीवादी पे चले गए। हमारे यहाँ भाई मिश्रित व्यवस्था तो थी, उसी के साथ पूंजीवादी भी हो गई। तो अब हम ऑप्शन नंबर सी पे आ जाएंगे, ठीक है।
निम्नलिखित में से किस बैंक ने पहला एटीएम लगाया, ये लर्न करने वाली बात है। एचएसबीसी ने सबसे पहले, ये याद रखिएगा, इंडियन की बैंकिंग हिस्ट्री है। बैंकिंग हिस्ट्री में मैंने थोड़ा बहुत आपको पढ़ाया होगा, तो वहाँ पे आपने ये पढ़ा होगा कि बैंकिंग हिस्ट्री में सबसे पहला बैंक जिसने एटीएम लगाया वो एचएसबीसी था। उसको सीधे लर्न कर लीजिए, इसमें कुछ भी खास एक्सप्लेन करने जैसा नहीं है। और ये लास्ट क्वेश्चन पे हम आ गए हैं, तो देखते हैं इनका क्या हाल है। मुद्रा आपूर्ति को कम करने के लिए the process of addressing inflation by reducing the money supply. Inflation होने पे जब, जब मार्केट में पैसा बहुत ज्यादा हो तो मनी सप्लाई को रोक दिया जाता है, और इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? डिसइन्वेस्टमेंट बिल्कुल नहीं, डिसइन्वेस्टमेंट का तो मतलब ही अलग हो गया। कॉस्ट पूर्ण इन्फ्लेशन, ये तो इन्फ्लेशन का एक तरीका है जो कॉस्ट बढ़ने के साथ साथ होता है। और डिसइन्फ्लेशन ये करेक्ट आंसर है। डेप्रिसिएशन अवमूल्यन नहीं करते, अपनी करेंसी का अवमूल्यन इन्फ्लेशन को रोकने के लिए नहीं किया जाता, ठीक है, तो डिसइन्फ्लेशन हो गया। Last question, difference between national and domestic income. भाई एनडीपी नेशनल इनकम पूछ रहा है ना, हाँ एनडीपी और जीडीपी, क्योंकि एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट ही एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट होती है, नेट नेशनल इनकम बोला जाता है उसको, नेट नेशनल प्रोडक्ट। फिलहाल पूछ रहा है वो national income NNP at factor cost और जीडीपी में क्या अंतर है, ठीक है। एनएनपी और जीएनपी समझ लीजिए, वो एनएनपी और जीएनपी समझ लीजिए, ग्रॉस नेशनल इनकम और एनएनपी में क्या फर्क है। तो देखिए भाई, जी से एन आने पे आपको पता है, यहाँ पे पता है कि अप्रत्यक्ष कर का कोई लेना देना नहीं है, तो कब होते हैं जब हम इसको फैक्टर कॉस्ट पे लाना होता है, तो इसको हम नेट फैक्टर को माइनस करते हैं, ठीक है। फिर कह रहा है तो ये एनएनपी अगर फैक्टर कॉस्ट पूछा है तो देखिए एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, देखिए ये तो सही है, net factor from the abroad, विदेशी से शुद्ध कारक आय, मतलब नेट फैक्टर फ्रॉम अब्रॉड का मतलब क्या है, इंडिया से की कंपनियाँ जो बाहर पैसा कमा रही है उसको जोड़ लेना और जो बाहर की कंपनियाँ हैं इंडिया में कमा रही है उसको घटा देना। ये मैंने समझाया, आप नेशनल इनकम का वीडियो देखिएगा, ठीक है। डेप्रिसिएशन अभी माइनस नहीं करेंगे इसमें, यहाँ पे बोथ ए एंड बी दोनों हो जाएगा, क्योंकि नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को भी माइनस किया जाता है, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को भी माइनस किया जाता है। और देखिए जीएनपी से और जीएनपी में और एनएनपी में डेप्रिसिएशन भी तो माइनस किया जाता है, ठीक है। देखिए ध्यान से अगर मैं इसको समझने की कोशिश करूं तो एक जीएनपी होता है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, एक होता है एनएनपी। हालाँकि जी से एन पे आने पे केवल डेप्रिसिएशन माइनस किया जाता है, क्या माइनस किया जाता है, डेप्रिसिएशन माइनस कर दिया जाए तो काम बन जाएगा, ठीक है। तो रुक जाइए, अभी थोड़ी सी जल्दबाजी हो जाएगी इसका आंसर करने में, रुक जाइए। और एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट पे लाने के लिए, एनएनपी से एनएनपी फैक्टर कॉस्ट पे लाने के लिए नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को माइनस करना होता है, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को, लेकिन ये एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट पे लाने के लिए होता है। और नेट फैक्टर To income from abroad, वो तो हम जब जीडीपी से जीएनपी पाना होता है, जीडीपी से जीएनपी पाना होता है तो इसमें से हम माइनस करते हैं एनएफएआई, राइट। तो ये तो गलत हो गया, ये नहीं होगा क्योंकि पूछ रहा है what is the difference between national and domestic, एक minute, national income and domestic income, राष्ट्रीय आय और घरेलू आय। तो एक मिनट, घरेलू आय आपकी जीडीपी हो गई, राष्ट्रीय आय हो गई एनएनपी। तो इसमें से जी हाँ, ऑप्शन डेप्रिसिएशन भूल जाइए क्योंकि अभी इसकी बात नहीं है, ऑप्शन ए और बी सही होगा। और नेट फैक्टर इनकम भी घटाएंगे और ये भी घटाएंगे, तो दोनों ऑप्शंस में हमारा काम, या एक मिनट, मुझे भी लगता है नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को हटा दिया जाए क्योंकि ये तो फैक्टर कॉस्ट पे आने की बात है, लेकिन चलेगा, ये आंसर सही से लेगा। तो बस आते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की बात करते हैं। यहाँ क्या रहा है, the difference between the national and domestic income is that, राष्ट्रीय और घरेलू आय के बीच का क्या डिफरेंस है। तो देखिए भाई, जीडीपी से जीएनपी के बीच का डिफरेंस अगर पूछ ले, जीडीपी से किसके बीच में पूछ ले, जीएनपी के बीच का डिफरेंस पूछ ले, तो भाई देखिए क्या होता है, जीडीपी से जीएनपी आने में आपको करना क्या है, net factor income from abroad क्या करना पड़ता है, ऐड करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है, net factor income from abroad. ये क्या होता है कि भाई इंडियंस के थ्रू बाहर कमाया गया पैसा और विदेशी को हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं, और माइनस क्या करते हैं, बाहरी कंपनियों का इंडिया में कमाया गया पैसा, टू फ्रॉम और टू माइनस करते हैं, जिसे एनएफएआई कहते हैं। उसको ही करने के बाद क्या मिलता है, जीडीपी से क्या मिल जाता है हमें, जीएनपी मिल जाता है। तो यहाँ पे एक आंसर आपका ये यहाँ सही है। अच्छा, जीएनपी से अगर एनएनपी पाना हो, न, मतलब नेट नेशनल प्रोडक्ट पाना हो, तो आप क्या करते हो, डेप्रिसिएशन माइनस करते हो। क्या करते हो, डेप्रिसिएशन माइनस कर देते हो, तो आपको क्या मिल जाता है, एनएनपी मिल जाता है। ठीक है, हालांकि यहाँ पे आपका आंसर ये सही है, लेकिन डेप्रिसिएशन माइनस करने पे जैसे ये जो ऑप्शन है ये कहाँ यूज होगा, तो जीएनपी से एनएनपी आने पे डेप्रिसिएशन माइनस करना पड़ेगा। ठीक है, तो आपको एनएनपी मिल जाएगा। अब इसके बाद एनएनपी को नेशनल इनकम कह सकते हैं, लेकिन एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट को नेशनल इनकम कहते हैं। और उस पर आने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को माइनस कर दीजिए। क्या कर दीजिए, नेट इनडायरेक्ट टैक्स को माइनस करते हैं, फिर मिलती है हमें एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट। इसी को आप नेशनल इनकम भी कह सकते हैं। ठीक है, इसको आप नेशनल इनकम कह सकते हैं। हालांकि इस क्वेश्चन में आपका आंसर बी अपने आप में सेकंड वाला ही सही हो जाएगा, क्योंकि या तो आप कह सकते हैं कि यहाँ लिख रहा है कि बीच का अंतर क्या है, तो ये मेन अंतर है, बाकी क्या है, ह्रास तो माइनस करना ही करना है। ठीक है, और ह्रास माइनस करते हैं और ये भी प्लस या माइनस करते हैं, तो फिलहाल केवल गैप पूछा है तो ये आंसर आपका सही है। बाकी ये फॉर्मूला आपको नेशनल इनकम में पढ़ाया गया है, तो आप नेशनल इनकम का वीडियो एक बार देखिएगा, वहां पे आपको ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। तो आज के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye everyone, have a good day.